हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब लोग? I hope सब लोग काफी बढ़िया हैं और ये जो C++ की हमारी DSA series है इसमें सब लोगों को काफी मजा आ रहा है। So welcome to the new lecture of this C++ DSA series. आज के इस लेक्चर में हम लोग अपनी pointers की डिस्कशन को कंटिन्यू करने वाले हैं, राइट? ऑलरेडी हम लोगों ने दो लेक्चर स्पेंड कर लिए हैं जिसमें हम लोगों ने C++ pointers के ऊपर काफी इन डेप्थ डिस्कशन करा है। अगर आप लोगों ने अभी तक वो दोनों वीडियोस नहीं देखी हैं, so I would highly recommend कि आप पहले जाके वो दोनों वीडियोस देख लें and then maybe you guys can come back and start watching this video, right? पुरानी दो वीडियोस में जो भी फाउंडेशंस हमने सेटअप करे हैं, हम उन फाउंडेशंस के बेसिस पे ही आज के लेक्चर में मूव फॉरवर्ड करने वाले हैं। आज का लेक्चर थोड़ा लाइट होने वाला है, पुराने दोनों लेक्चर्स I know थोड़े लेंदी थे। आज का लेक्चर थोड़ा हम लोग लाइट रखेंगे, बहुत ही सिंपल चीजों के ऊपर बात करेंगे pointers की। और ऐसा नहीं है pointers के साथ हमारी जर्नी यहाँ पे एंड हो जाएगी, आगे बहुत सारे लेक्चर्स में हम लोग डेली pointers को ऐसे यूज कर रहे होंगे, बहुत सारी चीजें कर रहे होंगे हम लोग pointers का यूज करके, राइट? Now आज के इस लेक्चर का एजेंडा क्या है उसके ऊपर बात करते हैं। ऑलरेडी हम लोग क्या क्या चीजें डिस्कस कर चुके हैं उसके ऊपर बात करते हैं। ओके, सो ऑलरेडी हम लोगों ने बात कर ली है CallByReference using pointers की, राइट? कि यार हम लोग pointers का यूज करके फंक्शंस में CallByReference कैसे कर सकते हैं, राइट? पॉइंटर एरिथमेटिक की बात हम लोग कर चुके हैं, साथ ही साथ एरेज एज pointers की बात कर चुके हैं। पॉइंटर एरिथमेटिक में हमने देखा था कि कैसे इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेशन लगती है pointers में थोड़ा डिफरेंट तरीके से। साथ ही साथ हम लोगों ने एरेज और पॉइंटर का कॉम्बिनेशन भी देखा था, राइट? ओके, आज के इस लेक्चर में हम लोग Types of pointer की बात करने वाले हैं कि कितने तरह के पॉइंटर होते हैं। अब देखो, अगर ये जो टॉपिक मैं स्पेसिफिकली बात करूं ना, तो ये टॉपिक ऐसे आ, ऐसा नहीं है कि तुम अपनी रोज के आ, रोज के रोज सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग लाइफ साइकिल मान लो तुम्हारी C++ के ओरिएंटेड है कि तुम C++ में बैकएंड लिख रहे हो, ऐसा कुछ है, तो उसमें ऐसे इस टर्म्स को रोज यूज रोज यूज करोगे। बट ऐसा हो सकता है कि किसी इंटरव्यू में, ऑनलाइन टेस्ट में एमसीक्यू की फॉर्म में आ जाए, मे बी तुम्हारे वाइवा में एमसीक्यू की फॉर्म में या क्वेश्चन की फॉर्म में आ जाए, या हो सकता है इंटरव्यूअर ही पूछ ले कि pointers की कितनी नॉलेज है, लेट्स से Dangling पॉइंटर पूछ दे या Wild पॉइंटर पूछ दे। तो ऐसे Types of pointer एग्जिस्ट करते हैं जिसमें से हम लोग आज Null Pointer, जो कि टेक्निकली वैसे इंपॉर्टेंट है, इन सारे pointers में से Null Pointer एक ऐसा पॉइंटर है जिससे हाँ तुम हो सकता है वेरी रेगुलरली इंटरेक्ट कर रहे होगे। सो Null Pointer के ऊपर बात करेंगे, उसके बाद एक काफी इंटरेस्टिंग Wild पॉइंटर के ऊपर बात करेंगे। Dangling पॉइंटर एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट होता है, उसके ऊपर भी हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। एंड फाइनली काफी interesting void pointer, right? So इन सब के ऊपर हम लोग बात करेंगे। अब pointers के जो ये टाइप्स है ना, इनके अलावा भी एक दो और तरह के pointers होते हैं, बट वो अभी हमें जानना जरूरी नहीं है। आगे आने वाले लेक्चर्स में हम लोग धीरे धीरे उनको भी अनफोल्ड करेंगे। एज I said कि ऐसा नहीं है कि pointers के ऊपर यही तीन लेक्चर्स होने वाले हैं, आगे लेक्चर्स में हम लोग pointers की एप्लीकेशन तो देख ही रहे होंगे, साथ ही साथ कुछ नए कॉन्सेप्ट्स को भी इंट्रोड्यूस करेंगे, जैसे ही हम लोग मेमोरी के कॉन्सेप्ट्स में और डीप डाइव करने लग जाएंगे, राइट?
So before moving forward with today's lecture, मैं सबको ये सबसे पहले रेकमेंड करूंगा कि आप लोग PW Skills की website पे जाके सारे के सारे लेक्चर्स के नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, लेक्चर्स वॉच कर सकते हैं, राइट। वहां पे आपके पास assignment आपको मिल जाएगा, you guys can start solving those assignments, क्योंकि यार प्रैक्टिस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। सिर्फ थ्योरी पढ़ पढ़ के बहुत कुछ नहीं होगा। जो भी चीजें हम लोग कर रहे हैं, एक दो लेक्चर जैसे अभी पॉइंटर के लेक्चर है तो थोड़े C plus plus core foundational concept है, वरना मेजोरिटी लेक्चर्स प्रॉब्लम सॉल्विंग है। और प्रॉब्लम सॉल्विंग का एक ही तरीका होता है मास्टर करने का कि यार आप ज्यादा से ज्यादा ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करो। जितने ज्यादा वेराइटी के आप क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे, जितने डिफरेंट तरह की ट्रिक्स आप सीख लोगे, जितना ज्यादा हैंड्स ऑन आप अर्लियर स्टेजेस में कर लोगे, उतना आपके लिए फायदेमंद रहेगा। So that being said, let's just start with today session और बात करना शुरू करते हैं कि Types of pointers क्या होते हैं। तो फोक्स स्टार्ट करते हैं ये बात करना कि यार टाइप्स ऑफ पॉइंटर से हम लोग समझते क्या हैं। अब देखो pointers के बारे में एक कॉन्सेप्ट तो हमें क्लियर है कि पॉइंटर भी एक तरह का वेरिएबल ही है जो खुद में एड्रेस स्टोर कर सकता है, राइट। आप इसमें ले जाके एड्रेस स्टोर कर सकते हो, राइट। तो पॉइंटर अपने में ऐसा एक वेरिएबल है। अब टाइप्स ऑफ पॉइंटर की क्या बात है, तो यार देखो कभी-कभी ऐसा होता है कुछ स्पेशल केसेस में, कुछ एक पर्टिकुलर स्टाइल ऑफ coding की वजह से, मतलब आपने कुछ एक कुछ ऐसा कोड लिखा जिसकी वजह से पॉइंटर अपने नॉर्मल बिहेवियर से थोड़ा अलग सा बिहेवियर भी दिखा सकता है। नॉर्मल बिहेवियर क्या है कि आप इसमें कोई एड्रेस स्टोर करोगे, उस एड्रेस को आप डी रेफरेंस कर सकते हो या फिर अरिथमेटिक ऑपरेशंस कर सकते हो। कभी-कभी ऐसा होगा कि पॉइंटर में कोई ऐसी वैल्यू हो सकती है जिसके बारे में आपको आइडिया ना हो, या फिर स्पेसिफिकली आप ऐसी वैल्यू डालोगे जिसको आप डी रेफरेंस नहीं कर सकते, राइट। या फिर आप कुछ जेनेरिक टाइप का पॉइंटर बनाना चाहते हो। तो कुछ स्पेशल केसेस हैं जिनके ऊपर हमें बात करनी है। इन्हीं स्पेशल केसेस में हम लोग टाइप्स ऑफ pointers के ऊपर डिस्कशन करते हैं। अब आज जो भी टाइप्स ऑफ पॉइंटर हम लोग देखने जा रहे हैं, ये majority of the pointers use cases के हिसाब से हम देख रहे हैं कि कहीं पे ऐसा डिफरेंट यूज केस आ जाता है तो वहां पे इस पॉइंटर को क्या कहते हैं, कैसे यूज करा जाता है। कुछ ऐसे टाइप्स ऑफ pointers होंगे जो मेमोरी ऑप्टिमाइजेशन में बहुत हेल्प करते हैं, जिनके ऊपर हम लोग आगे बात कर सकते हैं, आगे आने वाले लेक्चर्स में maybe we can introduce them. तो आज के लेक्चर में हम लोग मेनली चार pointers के ऊपर बात करेंगे। Wild pointers, right, then null pointers. ये Null Pointer आप लोग काफी ज्यादा सुनने वाले हो अपनी programming जर्नी में। Dangling pointers, void pointers.
ओके, ये चार तरह के हम लोग pointers डिस्कस करने वाले हैं। हर पॉइंटर के ऊपर हम लोग पहले देखेंगे कि किस यूज केस में ये पॉइंटर बन सकता है या फिर आप कैसे बना सकते हो, क्या मतलब है और कुछ बेनिफिट है या नहीं। तो एक एक करके बात करना स्टार्ट करते हैं, राइट। सो सबसे पहले हम लोग डिस्कशन शुरू करते हैं Wild पॉइंटर के ऊपर, राइट। अब Wild पॉइंटर क्या है? तो देखो यार, दो मिनट के लिए अगर मैं पॉइंटर भूल जाऊं और मान लो आपके C++ कोड में मैं कहीं पे जाके ऐसे लिख दूं इंट एक्स, ये, ये सिंटैक्स एक्चुअली क्या डिनोट कर रहा है, तुम्हें क्या लगता है? यहां पे we are doing declaration of a variable. एक वेरिएबल को ना हम लोग डिक्लेयर कर रहे हैं, हम लोग वेरिएबल को डिफाइन नहीं कर रहे हैं, डिक्लेयर कर रहे हैं। डिक्लेयर करने का मतलब हमने एक बकेट डिफाइन कर दी जिसका एक लेबल एक्स है, उसके अंदर क्या वैल्यू पड़ी है ये डिफाइन नहीं करी है। और C++ के नेचर की वजह से and dependent on, depending on compiler, अभी के लिए इसमें कुछ गार्बेज वैल्यू पड़ी होगी, राइट। अभी के लिए इसमें कुछ गार्बेज वैल्यू पड़ी होगी, राइट। बाद में आप क्या कर सकते हो, x is equals to 10 कर सकते हो, तो ये गार्बेज वैल्यू एक्चुअली 10 से रिप्लेस हो जाएगी। ऐसा कुछ आप कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट ये तो केस हो गया नॉर्मल वेरिएबल के लिए, मान लो फ्लोट एक्स डबल एक्स ऐसा कुछ कर लिया आपने, ये तो नॉर्मल वेरिएबल के लिए हो गया। अब सोचने की बात यह है कि अगर मैं एक पॉइंटर बनाऊं पीटीआर और उसको खाली डिक्लेयर कर दूं, can I say this is declaration of a pointer variable? कि यार मैंने पॉइंटर वेरिएबल को ना डिक्लेयर किया है, डिक्लेयर किया है इसका मतलब मैंने किसी दूसरी बकेट का स्पेसिफिक एड्रेस इसमें स्टोर नहीं किया है। जनरली आप मेरे को क्या करते हुए देखते थे, आप ऐसा कुछ करते हुए देखते थे, let's say int x is equals to 10, और फिर मैं x ऐसे एक पीटीआर बना देता था जिसके अंदर मैं x का एड्रेस स्टोर कर देता था, किसका यूज करके, इस address of operator का यूज करके, राइट। हमेशा जनरली अब तक मैं जैसा कोड लिख रहा था ऐसा ही हो रहा था, राइट, कि मैं एक वेरिएबल बनाता था और उस वेरिएबल का एड्रेस डायरेक्टली पीटीआर में स्टोर करता था जब मैं उसको डिक्लेयर कर रहा हूं। तो यहां पे मैं डिक्लेरेशन और डेफिनेशन एक साथ कर रहा हूं। पर हो सकता है ना यार कि आप सिर्फ डिक्लेरेशन कर दो और मे बी उसको डिफाइन ना करो, ऐसा हो सकता है, right. Maybe you just declare and you never define, right. Let's say for the timing we have not defined it. तो हम यहां पे क्या कह सकते हैं, अब इसके अंदर भी कुछ गार्बेज वैल्यू ही पड़ी होगी, इसके अंदर भी कुछ गार्बेज वैल्यू पड़ी होगी। गार्बेज वैल्यू पड़ी होगी इसका मतलब कंपाइलर डिपेंडेंट है, तुम्हारे बहुत सारे डिफरेंट एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से ये गार्बेज वैल्यू क्या होगी इसे डिटेक्ट कर पाना बहुत मुश्किल है। हम ऐसे बाय डिफॉल्ट इसे सोच के नहीं बता सकते कि यार ये गार्बेज वैल्यू क्या होगी, है ना। इसका मतलब अब है तो ये एक पॉइंटर, पॉइंटर है, इसका मतलब स्टोर भी एड्रेस करेगा, तो कुछ तो ये रैंडम एड्रेस स्टोर करके बैठा होगा, इसके अंदर कुछ तो रैंडम एड्रेस पड़ा होगा, हमने वो एड्रेस एलोकेट नहीं किया, इसको रैंडमली मिल गया है। That means this pointer is having some random value in it, right? कुछ तो इसमें रैंडम वैल्यू है। और जब भी आपके पास एक ऐसी सिचुएशन आए, जब भी आपके पास एक ऐसी सिचुएशन आए जब आपके, जब आपने एक पॉइंटर को डिक्लेयर किया है बट उसे इनिशियलाइज नहीं किया है या डिफाइन नहीं किया है, ऐसे पॉइंटर को हम लोग कहते हैं Wild Pointer. ऐसे पॉइंटर को हम लोग कहते हैं Wild Pointer. तो what I can say is a wild pointer, a wild pointer is a type of a pointer where the user declares the pointer but not initialize it, right? कि आप पॉइंटर को डिक्लेयर तो जरूर करते हो बट कभी डिफाइन नहीं करते हो कोई वैल्यू, एक पर्टिकुलर कोई एड्रेस, ऐसी बकेट का एड्रेस जो आपने डिफाइन किया हुआ है, ऐसी नॉन बकेट का एड्रेस आप कभी खुद से असाइन नहीं करते हो, वो बस डिक्लेयर्ड रहता है और उसके चलते उसमें कोई रैंडम वैल्यू आ जाती है। ये होता है तुम्हारा wild pointer. So due to this it ends up, it ends up pointing to some random memory location, right? ये कुछ रैंडम मेमोरी लोकेशन को पॉइंट करने लग जाता है, राइट? अब इसकी प्रॉब्लम क्या है? Due to this we might get some undefined behavior, and crashes, है ना। ऐसा हो सकता है कि यार अब आपने ध्यान नहीं दिया कि एक ऐसा पॉइंटर है जिसको आपने वैल्यू असाइन नहीं करी है और आप उसको यूज करने की कोशिश कर रहे हो, मतलब डी रेफरेंस करने की कोशिश कर रहे हो, तो उस बकेट पे कुछ है नहीं क्योंकि रैंडम बकेट थी। अब आपका प्रोग्राम कैसे बिहेव करेगा, वो रैंडम बकेट पे कोई रैंडम वैल्यू पड़ी है उसे एक्सेस करने लगे, उससे आपकी कंप्यूटेशन खराब हो सकती है। तो ऑफ कोर्स प्रॉब्लमेटिक, मतलब एक ऐसा वेरिएबल एग्जिस्ट कर रहा है जिसमें क्या पड़ा है मुझे पता नहीं, बट मैं शायद यूज कर डालूं उसको, ये तो प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है, राइट। सो आपके पास अनडिफाइंड बिहेवियर या क्रैशेस आ सकते हैं। और कुछ केसेस में, in some cases we might get segmentation fault. So ये Segmentation Fault टर्म आप कई बार सुन रहे होंगे। Generally segmentation fault memory related issue होता है कि यार आप ऐसी कोई मेमोरी को एक्सेस करना चाहते हो जो अभी आपको अवेलेबल नहीं है, या मेमोरी भर गई है, या करप्टेड एरिया को पॉइंट कर रहे हो, ऐसा कुछ है तो Segmentation Fault आता है। तुम ये समझ सकते हो मेमोरी स्पेस से रिलेटेड रहता है Segmentation Fault. So wild pointer का यूज करके ऐसा हो सकता है कि भाई तुम्हें Segmentation Fault जैसा कुछ एरर आने लग जाए, है ना। अब चलो एक सैंपल देख लेते हैं कि कैसे एग्जैक्टली Wild Pointer यूज हो रहा है। तो मैं एक बॉयलर प्लेट लिखता हूं, ठीक है, ये बॉयलर प्लेट लिख दिया मैंने। अब मान लो मैं एक पॉइंटर बना दूं इंट स्टार पीटीआर, और बस मैंने डिक्लेयर किया है, ओनली डिक्लेयर्ड, मैंने बस डिक्लेयर किया है। अब अगर मैं इसे प्रिंट करता हूं तो कुछ तो प्रिंट होगा, बट क्या प्रिंट होगा कुछ नहीं पता, कुछ तो रैंडम वैल्यू प्रिंट हो जाएगी। देखो कुछ तो रैंडम एड्रेस प्रिंट हो गया। अब मान लो मैं इस एड्रेस पे जाके इसको डी रेफरेंस भी करने की कोशिश कर डालता हूं, देखो कुछ तो रैंडम नेगेटिव वैल्यू ही प्रिंट करने लग गया है, हमें नहीं पता कहां से आ रही है, राइट। कुछ तो ये रैंडम ऐसे नेगेटिव वैल्यू प्रिंट कर रहा है। सो माय पॉइंट बीइंग कि Wild Pointers, ऐसे Wild Pointers किसी भी रैंडम वैल्यू को पॉइंट कर रहे हो सकते हैं, किसी भी एड्रेस लोकेशन को पॉइंट कर रहे हो सकते हैं, और हो सकता है बाद में उस एड्रेस पे आप कुछ अच्छा एलोकेट कर दो, कुछ इंपॉर्टेंट एलोकेट कर दो जिसका एक्सेस इस पॉइंटर को नहीं होना चाहिए था, तो ऐसी सिचुएशन में भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है, राइट। अब तुम कहोगे सर मैं Wild Pointer बनाना ही क्यों चाहूंगा, है ना। तुम्हारे दिमाग में क्या आएगा कि अच्छा सर ठीक है, समझ गए, थोड़ा खराब पॉइंटर है, पर मैं क्यों बनाऊंगा इसको, मतलब मैं असाइन करूंगा ना वैल्यू। तो अब ऐसा केस हो सकता है कि यार आपको पॉइंटर इनिशियलाइज तो करना है, बट आपको कोई वेरिएबल की, मतलब कोई वेरिएबल नहीं पड़ा जिसके वैल्यू आप उसको असाइन करो। मतलब ऐसा यूज केस हो सकता है जब आपको पॉइंटर पहले डिक्लेयर करना पड़े और वो पॉइंटर मतलब मान लो बहुत सारे ब्लॉक्स में यूज हो रहा है, तो उसे किससे इनिशियलाइज करोगे। मान लो ग्लोबल स्कोप में पॉइंटर है, अब किससे इनिशियलाइज करूं मैं, सारे फंक्शन में मान लो उसको यूज करूंगा, तो तब क्या कर सकते हैं, है ना। तो ऐसे केसेस को स्पेसिफिकली हैंडल करने के लिए हमारे पास एक स्पेशल तरीका है, Null Pointer. अब Null Pointer बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि Null Pointer एक्सेप्शन या Null या Null Pointer, ये टर्म तुम बहुत बार सुनने वाले हो, ठीक है। अब देखो, अब हमारे पास Wild Pointer से प्रॉब्लम क्या थी कि यार अगर मान लो मुझे इनिशियली कोई डिफॉल्ट वैल्यू नहीं देनी है, मतलब कोई पर्टिकुलर एड्रेस असाइन नहीं करना है, तो यार वो तो रैंडम एड्रेस पे पॉइंट करने लगता था। कुछ सोल्यूशन होना चाहिए ना, मैं Pointers को डिक्लेयर कर दूं पर अभी कोई काम की वैल्यू, कोई वेरिएबल की एड्रेस की वैल्यू मैंने असाइन नहीं करी है, ऐसा कुछ हो जाए, तो ऐसे केसेस में Null Pointer बहुत बढ़िया चलने वाला है, ठीक है। सो Null Pointer क्या है, Null Pointer क्या है, देखो, if we if we want to have a pointer, a pointer variable, मान लो अगर हमें एक pointers variable चाहिए which is just declared, which is just declared, है ना। अगर ऐसा pointers variable चाहिए जो भी जस्ट ही डिक्लेयर हुआ है but will get address later to store, मतलब स्टोर करने के लिए जो एड्रेस है वो बाद में मिलने वाला है, right. So we can't just keep it pointing to some random value. So in that case we can use null pointer. ऐसे केस में आप Null Pointer यूज कर सकते हो, राइट। तो हमेशा ये गुड प्रैक्टिस मानी जाती है कि यार अगर आपके पास मान लो कोई Pointer है और आप उसको बाद में यूज करने वाले हो, तो आप जब उसको डिक्लेयर कर रहे हो ना, ऐसे normal int star PTR semicolon मत लिखो, वो रैंडम वैल्यू के साथ डिक्लेयर हो जाएगा, वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। रादर देन आप क्या कर सकते हो, आप एक Null वैल्यू से इनिशियलाइज कर सकते हो या फिर आप जीरो वैल्यू से भी इनिशियलाइज कर सकते हो, राइट। तो आप ऐसा कुछ कर सकते हो, इंट स्टार पीटीआर, अब मेरे को इनिशियली कोई वैल्यू नहीं पता जो इसको असाइन करनी है, तो मैं ऐसा कर सकता हूं null, N caps U caps L caps L caps, सब कुछ कैप्स में इंट स्टार पीटीआर। ऐसे अगर मैं Null दूंगा तो ये जो सिंटैक्स है ये एक्चुअली तुम्हारा Null Pointer ही है, ये तुम्हारा Null Pointer ही है, है ना। अच्छा, अब एक बारी Null Pointer को ना बना के देखते हैं, सबसे पहले तो बना के देखते हैं, फिर और बात करेंगे इस पे, ठीक है। बॉयलर प्लेट रेडी कर लेता हूं।
ठीक है, चलो we will say int star PTR is equals to null. ठीक है, ऐसे आप Null इनिशियलाइज कर सकते हो। और ये Null का concept अदर लैंग्वेजेस में भी एग्जिस्ट करता है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। वहां pointers नहीं होते बट Null का concept एग्जिस्ट करता है। ठीक है, अब अगर मैं पहले तो देखता हूं कि पीटीआर में क्या स्टोर्ड है। ठीक है, पहले देखते हैं पीटीआर में क्या स्टोर्ड है। अब देखो तुम्हें पीटीआर में जीरो एक्स जीरो दिख रहा है। अब तुम किसी भी पॉइंटर को इनिशियलाइज कर लो, एक और पॉइंटर इनिशियलाइज कर लो P1, और अगर तुम P1 के कंटेंट को भी प्रिंट करो, अगर तुम P1 के कंटेंट को भी प्रिंट करो तो देखो उसका भी सेम आ रहा है। तो Null Pointer का एक स्पेसिफिक एड्रेस एग्जिस्ट कर रहा है, क्योंकि ये ऐसे कोई रैंडम वैल्यू नहीं है, ये कोई ऐसे ही हवा में या मेमोरी में उड़ती हुई कोई वैल्यू नहीं है, ये एक स्पेसिफिक मेमोरी लोकेशन पे डिफाइंड है एक, एक स्पेसिफिक टाइप की value called as null pointer, right. और अगर मैं इसको डी रेफरेंस करना चाहूं, मान लो अब तुम्हें दिमाग में लग रहा है कि अच्छा डी रेफरेंस करके देखेगा, तो चलो देखते हैं क्या डी रेफरेंस कर पाएंगे। रन करते हैं, ठीक है, ये देखो Segmentation Fault आ रहा है, Segmentation Fault आ रहा है। तो अब प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम क्या है कि यार आप Null Pointer को ना डी रेफरेंस करने में दिक्कत करती है। हमारे पास जब भी Null Pointer होता है तो हम उसको ऐसे डी रेफरेंस नहीं कर सकते, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम आपको रन टाइम एरर आ जाएगा। देखो कंपाइल टाइम को एरर नहीं आ रहा, कंपाइल टाइम एरर तो वीएस कोड डायरेक्टली डिटेक्ट कर ही लेता है, कंपाइल टाइम एरर नहीं आ रहा, बट रन टाइम पे एरर आ सकता है। रन टाइम पे जैसे आप, मैंने अभी Segmentation Fault की बात करी ना, तो अगर आप Null Pointer को एक्सेस करने की कोशिश करोगे तो आपको Segmentation Fault मिल सकता है। ये प्रॉब्लमेटिक हो सकती है सिचुएशन, राइट। और वर्स्ट पार्ट क्या है, अगर आपने Null Pointer को डीरेफरेंस किया और ऐसे Segmentation Fault आ गया, इमीडिएटली प्रोग्राम टर्मिनेट कर जाएगा। ऐसा नहीं है बचा हुआ प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा, इमीडिएटली प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर जाएगा। ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, राइट। लेकिन स्टिल हमारा यूज केस काफी फुलफिल हो जाता है अगर हमें एक पॉइंटर वैल्यू ऐसे सिर्फ डिक्लेयर नहीं करनी है और डिफाइन भी करनी है, then we can maybe use these type of values like a null pointer. C language में भी ऐसे Null Pointer एग्जिस्ट करते हैं जिसको आप डिफाइन कर सकते हो कि वहां भी pointers concept काफी हद तक सेम रहते हैं। बट हमें जो चीज ध्यान में रखनी है, हम ऐसे डी रेफरेंस नहीं कर सकते, ठीक है, हम लोग ऐसे डी रेफरेंस नहीं कर सकते। अच्छा, क्या मैं इसको जीरो से इनिशियलाइज करके देखूं? चलो जीरो से इनिशियलाइज करते हैं, रन करते हैं। देखो जीरो से इनिशियलाइज कर रहे हैं तो भी सेम वैल्यू आ रही है। और मैं तुम्हें एक और चीज दिखाता हूं, अगर मैं कैरेक्टर्स देखूं तो एस्काई कैरेक्टर्स में भी एक Null कैरेक्टर एग्जिस्ट करता है, समथिंग लाइक दिस। और अगर मैं इसको प्रिंट करूं देखो वार्निंग आ रही है, बट तीनों सेम ही एड्रेस स्टोर करके बैठे हैं, राइट। मतलब Null, मैंने जो Null वैल्यू असाइन करी है अपने पॉइंटर को, पॉइंटर में तो कुछ एड्रेस ही आ रहा है, तो Null भी कुछ तो एड्रेस ही है, तो ये तीनों वैल्यू सेम एड्रेस को पॉइंट कर रही है। अब ऐसा क्यों हो रहा है? एक में तो मैंने Null Pointer डाला है, एक में मैंने Null कैरेक्टर डाला है, और एक में मैंने जीरो वैल्यू डाली है। तो एक्चुअली ये जो Null Pointer है ये Null कैरेक्टर के बराबर ही है। और एस्काई में तुम्हें पता होगा कि C++ में जो भी कैरेक्टर्स हैं, इनकेस नहीं पता तो मैं बता देता हूं, C++ में जो भी कैरेक्टर्स होते हैं ना, वो इंटरनली एस्काई फॉर्म में स्टोर्ड होते हैं, इंटीजर फॉर्म में स्टोर्ड होते हैं। तो Null का जो एस्काई इंटीजर फॉर्म है वो होता है जीरो, तो Null कैरेक्टर का एस्काई फॉर्म ही जीरो है, और ये Null और ये Null कैरेक्टर सेम ही है, तो दैट्स वाई तीनों एक ही एड्रेस से वैल्यू उठा के ला रहे हैं, तीनों का वैल्यू ऐसे जीरो एक ही एड्रेस पे पड़ा हुआ है। ये बहुत ही एक इंटरेस्टिंग फैक्ट होता है, कई लोग समझ नहीं पाते कि Null की एग्जैक्ट वैल्यू क्या है। कई बार पूछा भी जा सकता है Null की वैल्यू क्या होती है, तो आप ऐसे कह सकते हो कि जीरो एक सही Null वैल्यू सिग्निफाई करता है C++ के केस में, क्योंकि तुम देख रहे हो तीनों को असाइन जब कर रहे हैं तो जो एक्चुअल एड्रेस स्टोर हो रहा है वो सेम ही स्टोर हो रहा है। ठीक है, कूल। और जनरली ऐसा क्यों हो रहा होता है, एक मैं नोट डाल देता हूं यहां पे, because zero is mostly a special reserved value, reserved memory address, right? It's a very uh, like a special reserved memory address, right? ऐसा हो सकता है इसके साथ, और डिफरेंट लैंग्वेजेस में ये चीज एग्जिस्ट कर सकती है, right? And in many operating system also, मतलब depending on your OS, your configuration, बहुत सारी चीजें इस पर डिपेंड होती हैं, राइट? और अगर आप इसको एक्सेस करने की कोशिश करोगे, Null Pointer को एक्सेस करने की कोशिश करोगे, तो ये आपको रन टाइम एरर दे सकता है, Segmentation Fault दे सकता है। तो ये भी लिख देता हूं, run time error might occur, run time error might occur on dereferencing null pointer, right? ये चीज हम लोगों को ध्यान देने की है कि ऐसे रन टाइम पे आप कभी इसको डी रेफरेंस मत करने लगना तो प्रॉब्लम आएगी। Null Pointer का आप यूज करो बस पॉइंटर को इनिशियलाइज करने के लिए, बाद में जब उसको सही वैल्यू मिल जाती है तभी आप उसको डी रेफरेंस करने की कोशिश करो, राइट। सो आप देख पा रहे हो कैसे हमने Wild Pointer पढ़ा, जो कि एक सिंपल यूज केस था, क्योंकि हम लोग C++ में वेरिएबल्स ऐसे बना सकते हैं कि हमने डिक्लेयर किया बट डिफाइन नहीं किया। तो उसी केस को हमने कंसिडर करा कि यार डिक्लेयर किया बट डिफाइन नहीं किया, बट पॉइंटर के केस में तो क्या होगा, तो पॉइंटर एक रैंडम वैल्यू को पॉइंट करने लगेगा। अब हो सकता है यार कि हमें ऐसे रैंडम वैल्यू को पॉइंट नहीं कराना है, मैं कुछ सही सही वैल्यू को पॉइंट कराना चाहता हूं कि मतलब बाद में वो एक्चुअल वैल्यू असाइन हो जाएगी, बट शुरू में ऐसा ऐसा रैंडम नहीं रहना चाहिए।
राइट। तो Null Pointers आए हमारे पास, Null Pointer स्पेसिफिक वैल्यू से इनिशियलाइज कर सकते हैं। अब ये दो pointers की बात हो गई है। अब आगे नेक्स्ट स्टेप में अपने दो और pointers के बारे में देखते हैं, उनके यूज केसेस समझने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कहां पे वो यूजफुल हो सकते हैं। तो गाइज अब अपने तीसरे पॉइंटर के ऊपर बात करना शुरू करते हैं। तो Null Pointer देख चुके हैं, Wild Pointer देख चुके हैं। अब अगला टाइप का पॉइंटर है Dangling Pointer. अब ये Dangling वर्ड से आप क्या समझते हो? Dangling मतलब जो एक चीज पे टिका ना रहे, कुछ कुछ ऐसा ही होता है, राइट। तो Dangling Pointer क्या होता है? तो मान लो कि आपके पास एक पॉइंटर था, ठीक है, मान लो मेमोरी में आपके पास एक बकेट है एक्स और एक और बकेट है पीटीआर, है ना। बकेट का एड्रेस है zero x seven D, PTR का खुद का एड्रेस है जीरो एक्स फाइव ए और एक्स में वैल्यू पड़ी है ट्वेंटी टू। तो आप क्या करोगे, पीटीआर के अंदर लेट से जीरो एक्स सेवन डी इस एक्स का एड्रेस स्टोर करके रख लोगे। कैसे हो रहा होगा ये? Int x is equals to twenty two, int star PTR is equals to and x, है ना। अच्छा, अब हो सकता है कुछ कॉम्प्यूटेशन के बाद किसी रीजन की वजह से एक्स अब मेमोरी में ना रहे। मैं तुम्हें यूज केस दिखाऊंगा, राइट। मान लो एक्स मेमोरी में ना रहे, अब एक्स मेमोरी में नहीं है, इसका मतलब लाइक टेक्निकली इसका कोई मतलब नहीं है। अब ये मेमोरी एरिया फ्री है, कोई और आके इस मेमोरी एरिया को कंज्यूम कर सकता है। ऑल्दो इस मेमोरी एरिया पे 22 पड़ा है, बट कोई और वेरिएबल आके इस मेमोरी एरिया को कंज्यूम कर सकता है। बट प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम है कि ये पॉइंटर अभी भी इस मेमोरी लोकेशन को पॉइंट कर रहा है जो कि अब एग्जिस्ट नहीं करता। इसका मतलब Dangling Pointer क्या होते हैं कि यार तुम ड्यू टू सम रीजंस पहले ठीक ठाक पोजीशन पे पॉइंट करते थे, अब सेम चीज पे पॉइंट नहीं कर रहे हो क्योंकि वहां पे वो वेरिएबल एक्चुअली डिलीट हो चुका है किसी वजह से, या मेमोरी से हट चुका है किसी वजह से। दैट्स Dangling Pointer, राइट। तो तुम कह सकते हो it is a type of pointer, it is a type of, uh, pointer that points to a memory location, to a memory location, or we can just write that is not valid, right? आपको एक ऐसे मेमोरी लोकेशन पे लेके जा सकता है जो अब वैलिड नहीं है। हो सकता है शुरू में वैलिड था बट अब उस मेमोरी लोकेशन में चीजें हट गई हैं। For example, for example let's say मैंने मान लो यहां पे एक int star PTR is equals to null बनाया, ठीक है। अच्छा, उसके बाद मैंने एक ब्लॉक ओपन और क्लोज किया, एक ब्लॉक स्कोप दिया, उसमें एक वैल्यू रखी int x is equals to 10 और पॉइंटर में वैल्यू अपडेट कर दी PTR is equals to and x.
राइट। पीटीआर के अंदर तुमने एक्स का एड्रेस स्टोर कर लिया, ओके। अब मान लो जब ये ब्लॉक एंड होगा, अब क्योंकि ये ब्लॉक के अंदर एक्स एक लोकल वेरिएबल है, लोकल वेरिएबल का लाइफ टाइम कब तक रहता है, जब तक उसका जो स्कोप है, एनक्लोजिंग स्कोप है, वो जब तक जो वो जब तक अलाइव है। तो देखो बाय डिफॉल्ट बाहर किसका स्कोप होगा, इंट मेन, राइट। फिर कुछ कुछ ऐसे प्रिपरेशन रहेगी। फिर हम लोगों ने एक पॉइंटर इनिशियलाइज कर दिया, क्योंकि हम जानते हैं बाहर जाके या मतलब इस पर्टिकुलर स्कोप के अंदर कोई नेस्टेड स्कोप होता है, किसी भी यूज केस में पॉइंटर वेरिएबल बार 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 यूज होने वाला है, तो इसको एक बना के रख लेते हैं। और उसके बाद मैं एक ब्लॉक इनिशियलाइज करता हूं। तो ये मैंने जो इनिशियलाइज किया इसे कहते हैं ब्लॉक, राइट। जैसे हम लोग इफ ब्लॉक इनिशियलाइज करते हैं, हम लोग फॉर ब्लॉक इनिशियलाइज करते हैं, वाइल ब्लॉक इनिशियलाइज करते हैं, वैसे ही ये भी है, राइट। अब इस ब्लॉक के अंदर आपने एक वेरिएबल डिफाइन किया एक्स, और उस वेरिएबल का एड्रेस पॉइंटर में स्टोर कर दिया। अब जो ये वेरिएबल डिफाइन हुआ एक्स, इसकी लाइफ टाइम क्या है, जब तक ये ब्लॉक एग्जीक्यूट हो रहा है, जैसे ही ब्लॉक का एग्जीक्यूशन खत्म, जैसे ही ब्लॉक में से ये एग्जीक्यूशन खत्म, तो अब ये वेरिएबल एक्स जो है मेमोरी से हट जाएगा। ऐसा नहीं है कि मैं यहां पे आउटसाइड दिस स्कोप एक्स को एक्सेस कर पाऊं। यहां से इस पर्टिकुलर पोजीशन से अगर मैं देखूं, राइट, अगर मैं इस पर्टिकुलर पोजीशन से देखूं तो ऐसा नहीं है कि आप यहां से एक्स को प्रिंट करने की कोशिश करोगे, क्योंकि ये पोजीशन इस ब्लॉक से एक्चुअली बाहर है और एक्स को ब्लॉक के अंदर इनिशियलाइज किया गया। अगर बाहर इनिशियलाइज किया गया होता तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अब क्योंकि अंदर इनिशियलाइज करा गया तो इट्स प्रॉब्लमेटिक, राइट। तो इसका मतलब बाहर के आउटसाइड इस ब्लॉक एरिया को एक्स का एक्सेस नहीं रहेगा। क्यों नहीं रहेगा? क्योंकि एक्स मेमोरी से जा चुका होगा। बट इस सारी थ्योरी में एक प्रॉब्लम है यार, इस ब्लॉक के खत्म होने से पहले मैंने एक्स का एड्रेस इसमें असाइन किया था, तो क्या मैं कह सकता हूं कि मान लीजिए एक्स का एड्रेस था, ये मान लेते हैं, और इसका एड्रेस मैंने यहां पे स्टोर किया था, राइट, ओके। अब ये वेरिएबल एग्जिस्ट नहीं करता, ये बकेट एग्जिस्ट कर रही है बट ये वेरिएबल अब एग्जिस्ट नहीं करता because maybe we moved it और लेट्स से ऐसा केस हो गया, राइट। तो अब मुझे यहां पे अगर मैं डी रेफरेंस करने की कोशिश करूंगा तो मुझे कुछ रैंडम वैल्यू मिल सकती है, कुछ पुरानी वैल्यू जो उसमें कोई और प्रोसेस या कोई और एग्जैक्टली लेट से कोई और फंक्शन पोस्ट करके गया था या पुट करके गया था, हम वो एक्सेस कर रहे होंगे, मतलब हम डिजायर्ड रिजल्ट तो नहीं पा रहे होंगे। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, ये सबसे ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम है। तो देखो मैं तुम्हें एक चीज करके बताता हूँ, मतलब तुम्हें लगेगा कि अच्छा इसमें क्या ही है, बट स्टिल इंट मेन, Okay, will make int star PTR is equals to null. अब देखो हमारे पास Null Pointer है तो कोई पॉइंट नहीं है पीटीआर को रैंडम वैल्यू से इनिशियलाइज करने का। और मैं एक ब्लॉक ऐसे बना सकता हूँ, int x is equals to 10, PTR is equals to and x, ठीक है। अच्छा, if I do cout x, तो पहली बात तो सी आउट इस ब्लॉक के बाहर एक्सेसिबल ही नहीं है। If I do cout PTR, तो देखो सी टी आर, पीटीआर तो इस ब्लॉक के बाहर अवेलेबल है, बट वो अब ऐसी वैल्यू को पॉइंट करता है जो एग्जिस्ट ही नहीं करती, मतलब एक्स स्कोप के बाहर एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, राइट। तो हम फा-, खामखा ऐसे वेरिएबल को पॉइंट कर रहे हैं जो एक्चुअली एग्जिस्ट नहीं कर सकता। That's like dangling pointer. अब Dangling Pointer का एक और, आ, I would say तरीका हो सकता है Dangling Pointer बनाने का। उसके लिए तुम्हें थोड़ा सा डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन की थोड़ी नॉलेज की जरूरत पड़ती है। आ, कुछ कॉन्सेप्ट्स होते हैं like malloc, calloc, new and delete, उसके ऊपर हम लोग आगे बात करेंगे, बट, uh, फॉर द टाइमिंग ये एग्जाम्पल भी सिंपल है समझने के लिए कि कैसे Dangling Pointers वर्क करते हैं, राइट। तो फाइनली आज के लिए जो हमारा फाइनल टाइप ऑफ पॉइंटर है जिसको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है Void Pointer. अब Void Pointer क्या होता है? आसान भाषा में इसे जेनेरिक पॉइंटर भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि Void Pointer, अभी तक जो आपने नॉर्मल pointers पढ़े थे उसमें क्या होता था, आप लिखते थे int star PTR। Int star PTR क्यों लिखते थे? क्योंकि उसके अंदर जो एड्रेस स्टोर होने वाला है वो किसी इंटीजर बकेट का स्टोर होने वाला है। आप अगर किसी फ्लोट बकेट का एड्रेस स्टोर करना चाहोगे तो नहीं कर पाओगे, राइट। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे पास एक float f is equals to 10.2 है और मैं एक इंट स्टार पीटीआर बना दूं जिसमें हम लोग एफ का एड्रेस स्टोर करना चाहें, तो ये कंपाइल ही नहीं होगा, ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। बट ऐसी सिचुएशन हो सकती है ना कि यार मतलब, आ, हम लोग एक रीयूजेबल टाइप का वेरिएबल लेके चलना चाहते हैं जो सही टाइम आने पे कुछ किसी भी पॉइंटर का एड्रेस स्टोर करके रख सकता है, बाद में उसमें से हम लोग वो एड्रेस फेच करके कुछ कॉम्पिटिशन कर सकते हैं। ऐसे केस में Void Pointer बहुत काम आते हैं। Void Pointer क्या होते हैं? These are special pointers that can that can point to an, or I would say that can point to any data type value, right? मतलब अगर मेरे पास Void Pointer है तो सेम पॉइंटर से मैं किसी इंटीजर बकेट का एड्रेस भी स्टोर कर सकता हूं, सेम पॉइंटर से किसी फ्लोट बकेट का एड्रेस भी स्टोर कर सकता हूं, सेम पॉइंटर से किसी डबल बकेट का एड्रेस भी स्टोर कर सकता हूं, and so on and so forth. तो चलो पहले मैं करके दिखाता हूं, फिर यूज केस के ऊपर बात करेंगे। बॉयलर प्लेट सेटअप कर लेते हैं।
ठीक है, ओके। तो अभी के लिए मान लो कि मेरे पास एक फ्लोट वेरिएबल था, float f is equals to 10.2, और अगर मैं उसे एक इंटीजर पॉइंटर में स्टोर करना चाहूँ तो देखो ये कंपाइल टाइम एरर थ्रो कर देता है। अब एक एक बार के लिए मान लो एक एक्स की वैल्यू है मान लो 10, ठीक है। अब मुझे एक ऐसा पॉइंटर चाहिए जो डिफरेंट डेटा टाइप की बकेट की एड्रेस स्टोर कर सके। मान लो कुछ कुछ तो काम है हमें, तो हम क्या कर सकते हैं, इसको Void Pointer बना सकते हैं। जस्ट हमें लिखना है वॉइड। अब इससे क्या होगा, अब देखो तुमने अभी के लिए तो फ्लोट का एड्रेस इसमें स्टोर कर लिया, कोई टाइप डिफाइन नहीं किया मैंने, मैंने लिखा वॉइड, तो कोई टाइप तो स्पेसिफिकली इंट फ्लोट डबल कुछ करा नहीं, और एफ का एड्रेस जाके स्टोर हो गया। और मैं बेस्ट पार्ट क्या है, अब मैं बाद में एक्स का एड्रेस भी स्टोर कर सकता है, राइट। एक्स का एड्रेस भी ये स्टोर कर पाएगा। मतलब आपको सेम प्रोग्राम में कभी किसी इंटीजर पॉइंटर की बकेट की वैल्यू को पॉइंट करना है या किसी दूसरी टाइप की वैल्यू को पॉइंट करना है, आप Void Pointer यूज कर सकते हो। तो ऐसे ही रीयूजेबल बन जाता है। तो मैं एक ही पॉइंटर मेंटेन करो, कभी भी टेम्परेरी यूज केस के लिए तुम इसी से काम चला लो। अब इसमें प्रॉब्लम पता है क्या होती है, अगर आप इसको डी रेफरेंस करेंगे ना तो देखो ये कंपाइल टाइम एरर देगा। Void pointer डायरेक्टली डी रेफरेंस नहीं करे जा सकते। तो लिख लेते हैं void pointers can not, void pointers can not be dereferenced. और डी रेफरेंस क्यों नहीं हो पाता, ऐसा क्या कारण है? क्योंकि यार वैल्यू डिफाइंड नहीं है। हो सकता है कि इंटरनल pointers के प्रोसेस में ना वैल्यू का बहुत बड़ा रोल हो, तो क्योंकि वैल्यू डिफाइंड नहीं है, अगर तुम स्टार पीटीआर करोगे तो वो एरर दे देगा, क्योंकि Void Pointer में किसी भी टाइप की वैल्यू आ सकती है। तो हो सकता है हर टाइप की वैल्यू के लिए कुछ स्पेसिफिक टास्क करना पड़ता हो, तो अगर उसको नहीं पता रहेगा कौन सा टास्क करना है तो वो एरर देगा, राइट। अब तुम कहोगे ठीक है यार, मतलब रीयूजेबल बनाना है, एक ऐसा वेरिएबल स्टोर कर करना है जो टेम्परेरी वेरिएबल की तरह काम करे, बट किसी तरीके से क्या हम लोग जो Void Pointer के अंदर जो एड्रेस है जिसपे कोई बकेट है उसकी वैल्यू एक्सेस कर सकते हैं, राइट। सो तुम यहां पे टाइप कास्टिंग कर सकते हो, राइट। टाइप कास्टिंग से क्या होता है, तुम्हें जैसे वॉइड का पॉइंटर है तुम्हें उसे इंटीजर पॉइंटर में कन्वर्ट करना है, क्योंकि तुम जानते हो अब जो अंदर वैल्यू पड़ी होगी वो एक इंटीजर पॉइंटर होगी, तो तुम इसको टाइप कास्ट कर सकते हो इंटीजर पॉइंटर से या फ्लोट पॉइंटर से, राइट। तो चलो मैं करके दिखाता हूं। अब देखो यहाँ पे ऐसे स्टार पीटीआर नहीं करते, will say int int star integer let's say pointer is equals to, हमारे पास पीटीआर है, देखो पीटीआर में एड्रेस स्टोर्ड है ना, देखो क्या हो रहा है, a type of void pointer can not be initialize to an entity of type int pointer. तो मतलब मैं Void Pointer की वैल्यू इंट पॉइंटर में नहीं डाल सकता, लेकिन मैं टाइप कास्ट जरूर कर सकता हूं। किसमें टाइप कास्ट, टाइप कास्ट करूंगा? इंटीजर के पॉइंटर में टाइप कास्ट करूंगा। और देखो ये एरर चला गया है, इसका मतलब अगर मैं डी रेफरेंस करूं, राइट, अगर मैं डी रेफरेंस करूं तो अगर आप रन करेंगे तो देखो टेन आ रहा है और सही भी लग रहा है, राइट। आपने आ, इस टेन वैल्यू को एक Void Pointer में स्टोर किया था, Void Pointer से डायरेक्टली डी रेफरेंस तो कर नहीं सकते, वो हम करके देख चुके हैं। तो आपने क्या करा, टाइप कास्टिंग कर ली। टाइप कास्टिंग से क्या होता है, तुम स्पेसिफिकली बता देते हो यार अब अच्छा इस Void Pointer के अंदर ये स्पेसिफिक टाइप की वैल्यू है तो इसको निकालने का प्रोसेस ये है। तो तुमने technically most probably C plus plus में टाइप के बेसिस पे डिफाइंड होगा कि क्या प्रोसेस एग्जीक्यूट होने वाला है। तो जब तक टाइप नहीं है पॉइंटर के पास तब तक वो डीरेफरेंसिंग नहीं करेगा। अब क्योंकि आपने टाइप दे दिया है, एक्सप्लिसिट, एक्सप्लिसिट वे में आपने टाइप कास्टिंग कर दी है, तो अब आप इंटीजर पॉइंटर यूज कर पाओगे। अब ऐसा नहीं अगर आप इसको फ्लोट पॉइंटर बना दोगे तो देखो यहाँ पे एरर आ रही है कि आप इंटीजर Void Pointer को वैसे आपने इंटीजर पॉइंटर में कन्वर्ट कर लिया, उसको आप फ्लोट पॉइंटर में स्टोर करना चाहते हो। This is the wrong approach, right. तो यहां तुम देख सकते हो ये होते हैं Void Pointers. Void पॉइंटर का मतलब आप जेनरिक पॉइंटर है, कहीं पे भी पॉइंट कर सकते हैं, किसी भी डिफरेंट टाइप की वैल्यू पे पॉइंट कर सकते हैं। ऐसे स्पेसिफिकली टाइप डिफाइन करने की जरूरत नहीं होती है। रीयूजेबल कंपोनेंट्स की तरह यूज होते हैं। आप डी रेफरेंस नहीं कर सकते हो, डी रेफरेंसिंग की कैपेसिटी नहीं है, राइट। और डी रेफरेंस अगर नहीं कर सकते तो टाइप कास्टिंग करके किसी और टाइप के वेरिएबल में, जो भी अभी करंट वैल्यू उसके बेसिस पे किसी और टाइप के वेरिएबल में असाइन कर सकते हैं और वहां डी रेफरेंसिंग कर सकते हैं। तो गाइज ये थे चार तरह के हमारे डिफरेंट pointers, राइट। जैसा कि मैंने कहा कुछ और तरह के pointers भी होते हैं, जैसे दिस पॉइंटर होता है, वो तुम ऊप्स वगैरह में पढ़ोगे, स्मार्ट पॉइंटर एग्जिस्ट करते हैं, थोड़ा और मेमोरी मैनेजमेंट में वो सब पढ़ लेंगे। तो कुछ कुछ और डिफरेंट तरह के छोटे मोटे नुआंसेस होते हैं। मेरा ऐसा मानना है कि आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप सिक्सटी डेज फिफ्टी डेज बैठ के सिर्फ एक लैंग्वेज ही पढ़ रहे हो। You can start doing problem solving. Problem solving के साथ तुम लैंग्वेज के नुआंसेस बीच बीच में देखते रहा करो। जैसे अब हम, हम लोगों ने पॉइंटर से पहले थोड़ी प्रॉब्लम सॉल्विंग की क्लास ऑलरेडी कर दी थी, तो क्योंकि अभी बहुत मैंडेटरी नहीं था पॉइंटर पढ़ाना। So this is something that you can also do, right? You have to make sure that, uh, you do practice, right? You are doing a lot of questions. DSA के जितने ज्यादा क्वेश्चंस आप कर सकते हो वो आप करने की कोशिश करो, राइट? pointers का ये concept I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि एग्जैक्टली क्या है, क्यों एड्रेस स्टोर कर रहे हैं, डी रेफरेंसिंग क्या है, ये सारी टर्मिनोलॉजीज समझ में आई होंगी क्योंकि ये टर्मिनोलॉजीज आगे के लेक्चर में बहुत ज्यादा यूज होने वाली है।
दैट बीइंग सेड, इस वीडियो को यहीं पर रैप अप करते हैं। रैप अप करने से पहले जितने भी लोगों को जो भी डाउट्स है सब लोग कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स ड्रॉप करो। तुम देखोगे लास्ट के कुछ वीडियो से मैं ट्राई कर रहा हूं कि ज्यादा से ज्यादा डाउट्स पे रिप्लाई करूं जो भी कमेंट्स हैं। So make sure you drop a comment, uh, in the comment section, और लाइक करना तो बिल्कुल ही नहीं भूलना है। If you really enjoyed the lecture then you can appreciate our efforts by dropping a quick like. और college wallah के इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग 2 से 3 सीरीज ऑलरेडी लॉन्च कर चुके हैं, राइट। आपके पास जावा की सीरीज आ रही है, C++ की सीरीज आ रही है, सी इन वन शॉट की सीरीज आ रही है, बहुत सारी सीरीज इसमें चल रही हैं। काफी क्वालिफाइड एजुकेटर्स पढ़ा रहे हैं, काफी एंथुजियास्टिक एजुकेटर्स पढ़ा रहे हैं। So make sure you leverage this opportunity as much as possible. साथ ही साथ PW Skills की website को चेकआउट करना मत भूलना, सारे असाइनमेंट्स और नोट्स आपको वहां पे मिल जाएंगे। दैट बीइंग सेड, इस वीडियो को रैप अप करते हैं। We are going to meet soon in the next set of videos, guys. Till then, take care, bye bye and thank you.